Purvi beauty and fashion में आपका स्वागत है। मैं हूं utpal chaudhary। आज मैं आपको बता रहा हूं आपके सफ़ेद बाल आप काले कैसे कर सकते हैं, नेचुरल काले। तो आइए वीडियो हम शुरू करते हैं। आज के समय में सही समय खाना नहीं खाना, खराब जीवन शैली के कारण बालों से जुड़ी परेशानियां लोगों में आम है। कम समय में बाल सफ़ेद होने की समस्या भी तेज़ी से बढ़ रही है। कम समय में सफ़ेद बाल होने पर लोग तमाम तरह के तेल और दूसरे प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि बालों को सफ़ेद होने से बचाने के लिए महुआ का तेल का इस्तेमाल बहुत फ़ायदेमंद है। महुआ के तेल में मौजूद पोषक तत्व और गुण बालों के लिए बहुत फ़ायदेमंद माने जाते हैं। महुआ में calcium, healthy fat, vitamin, iron, carbs आदि पर्याप्त मात्रा में होते हैं। महुआ के तेल में मौजूद गुण बालों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। साथ ही ब्रोंकाइटिस, टॉन्सिलिटिस और ग्रसनी शोथ जैसी बीमारियों में भी बहुत उपयोगी है। आइए जानते हैं बालों को महुआ के तेल के फायदे। महुआ के तेल में मौजूद गुणों के कारण ही इसका इस्तेमाल आयुर्वेद में औषधि के रूप में किया जाता है। इसमें मौजूद गुण बालों को पोषण देने के साथ-साथ सफ़ेद बालों को काला करने का काम करते हैं। बालों में नियमित रूप से महुआ का तेल लगाने से आपको ये फायदे मिल सकते हैं। सफ़ेद बालों को काला करने के लिए महुआ के तेल का इस्तेमाल बहुत फ़ायदेमंद होता है। रोज़ाना एक चम्मच महुआ के तेल में एक चम्मच रोजमेरी का तेल मिलाकर बालों में लगाएं। ऐसा कुछ दिनों तक करने से आपको फ़ायदा होगा। बालों को मजबूत बनाने के लिए महुआ के तेल का इस्तेमाल बहुत फ़ायदेमंद है। रोज़ाना महुआ के तेल से बालों की जड़ों तक मालिश करने से आपके बाल मजबूत होते हैं और बालों का झड़ना भी कम हो जाता है। बालों को शाइनी और चमकदार बनाने में महुआ के तेल का इस्तेमाल बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसमें मौजूद गुण बालों की चमक वापस लौटाने का काम करते हैं। महुआ के तेल में बराबर मात्रा में रोजमेरी का तेल मिक्स करके लगाने से आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। बालों में मौजूद डैंड्रफ को दूर करने के लिए भी महुआ के तेल का इस्तेमाल बहुत फ़ायदेमंद माना जाता है। महुआ के तेल को मेहंदी के तेल में मिलाकर बालों में लगाने से आपके बाल की ग्रोथ बढ़ती है और डैंड्रफ से छुटकारा मिलता है।
आयुर्वेद में महुआ के तेल को बालों के लिए बेहतरीन औषधि माना गया है। बालों में महुआ के तेल की कुछ बूंदें मेहंदी के तेल में मिलाकर अच्छी तरह से लगाएं। बालों की ग्रोथ और स्कल्प पे अच्छी तरह से मालिश करने के बाद इसे एक दो घंटे के लिए खुला छोड़ दें। इसके बाद बालों को अच्छी तरह से धो लें। ऐसा सप्ताह में दो बार करने से बालों से जुड़ी कई समस्याएं दूर हो जाएंगी और बालों का विकास तेज़ी से होगा, बाल गिरना बंद हो जाएगा, डैंड्रफ भाग जाएगा। तो ये था हमारा सफ़ेद बालों को काला करने का उपाय, डैंड्रफ भगाने का उपाय, गिरते हुए बालों को रोकने का उपाय, बालों में ग्रोथ लाने का उपाय। मेरा वीडियो कैसा लग रहा है आप कमेंट करके हमारे को बताएं। और अभी तक आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं चाहूँगा कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन की घंटी बजाना मत भूलें कि हमारे जो भी वीडियो है मैं डाल रहा हूँ सबसे पहले आपके पास पहुँचेंगे। धन्यवाद।